तो के बच्चों लास्ट क्लास हमने देखा था जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट रहे हमारी जा रही है उसके साथ होता कि अब पाथ अपना डाइवाड कर लेती है इस वाले वीडियो हमें देखेंगे यह जो दो मीडियम है हमारा न यह नॉर्मल है यह रहे होगा अगर मैं इस वाले के हडिंग डालू हूँ डारेक्शन और बेंडिंग आफ लाइट वहारा हो जाएगा इसका डायरेक्शन कुछ गलत होगह होगा है है यह के सेज कर देते हैं है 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 यह हमारा दी डायरेक्शन redirection of bending of light bending of light छीक है हमने अभी तक यहां तक हमने देख लिया कि light हमारा diverge हो रहा है light हमारा diverge हो रहा है अपने path से जब एक medium से दूसरे medium में जाता है डायवर्जन refractive index से हमने देखा था आप देखेंगे जसे medium हम लेते हैं मालीजये आ पर दो medium ले लेते हैं एक हमारे पास medium है कुछ ऐसा है छीक है इस पर एक हम लेते हैं normal अगरा इस तरह से है गार्मर ठीक है दो medium हमारे हम पास एक 1 1 और एक 2 इसको मैं ले लेता हूँ medium 1 medium 1 ठीक है इसको मैं ले ले लेता हूँ medium 2 अच्चा अगर यो मैं case ले लूँ मैं case ले लेता हूँ कि जो हमारे light ray है वो हमारे light ray है वो rarar medium से denser medium में जारी 나lyn matt준 Rarer Medium से Denser Medium की दरण जारी Rarer to Denser तो अगर मैं इस Medium-1 का Refractive Index लूँ तो NR लिख सकता हु, Rarer Medium का Refractive Index लूँ इसको ND लिख सकता हू, Ding Legisches, Denser Medium का Refractive Index यहां से आया यह अंगल अई बना रहा है एंगल अई बना रहा है है यहां से जो light ray camera इमर्ज करेगा यहां से कॉंसा अइंगल का अरल से known पर नालम से आल्ग से कौन से कूंसे अगल बनाएगा फ़ेत नहें डुट कि रेफ आमारा क्या है ड्यार गोर्भ के अइजिस्ञा सिक wybानेगा बाल lun bourg रिक्तिड़ एंगल कोई डाउट यहां तक है इसी में गिसलिक पर दिन ओयवे टिई अब यह लोग फिंस फलॉव अगर लाज़ आफ रिफ्रेक्टैन आफ लाइट है दिगारमना intense 3rd law पढ़ा थे, क्या, कि refractive index of same medium and angle subtended on that medium, sin I, यह हमेंसा constant होता है, यह हमेंसा constant होता है, माले देख, angle हमारा I, कुछ ऐसा बन रहा है, यह हमारा R हो गया, चीक है, तो अगर मैं यह law use करूँ, 3rd law use करूँ, मैं क्या लिखूँगा, इन हमारा किसमेद रेरर मीडियम में इन्टु साइन आई इन्टु साइन इन्टु साइन आर इन्टु साइन आर को डाउट बचे यहां तक अब देखिए इसी पार्ट में अगर आप देखो इनका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स इनका एंगल इस मीडियु का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स इनका हिस मीडियु का एंगल यहां ने किया अगर आप इसको मैं लिखूहूं मैं क्या मैं मुझा लिख सब तह ह потреб Debate साइन आई डिवाइड़ बाई सिन या को क्या लिख सब्परों साइज अवे इनका इनका बेढ़ रएर मीडियम from here we can write a refractive index of denser medium to the refractive index of raider medium must be greater than 1 यही value हम यहाँ पूट करेंगे अगर आप यहाँ पूट करेंगे अगर आप यहाँ पूट करेंदेश क्या लिख सेता हूं sin i divided by sin r यहाँ में ग्रेटर दन वन हो जाएगा यहाँ से हम क्या लिख देंगे sin i greater than sign r और अगर मैं sign आटा दूँ and sign angle में हटा देता हूँ तो केवल angle i जो हमारा greater than angle r के हो जाएगा यानी जो हमारा lighter, rarer medium से dancer medium में जाएगा in that case यह जो i angle है इस i angle से यह जो refracted angle है छोटा होगा और छोटा हैने का तभी case है जब यह towards the normal bend करता हूँ करेगा तो r हमारा increase हो जाएगा जो कि यहाँ पर so नहीं हो रहा हमेशा यह less than होगा ठीक है तो यहाँ से हमने देख लिया कि विए light ray goes from rarer medium rarer medium to denser medium ठीक है यहाँ से हमारा light ray rarer medium से denser medium में आ रहा है आपने देखा जो angle of incidence है must be greater than angle of refracted light जो हमारा reflection से जो light बन रहा है तो यहाँ से देख लिएगे कि light ray bends towards the normal light ray bend bend towards bend towards the normal चीक है तो इरावट यहाँ पर अच्छा इसी में एक दूसरा case हमारे पास आ जाता है क्या when light ray goes from denser medium to rarer medium second case है हमारे पास when light ray when light ray goes from goes from tensor medium to rarer medium डेंसर करें जाते है चीक है एक normal बना लेते हैं हम यहां पर हमने एक normal बना लिया यहां पर यह हमारा normal ठीक है और यह हमारा कौन से medium है तेंसर मीडियम हो गया तेनसर मीडियम हो गया जिसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स एंडी से एक मिडियम हो करते हैं यह मोण ऑपर हुल एन्गल कुछ मच पर रहा है आई चीक है एंगल कुछ फॉर्म कर रहा है कुछ इस तरह समाल लिए एंगल है हमारा आई और यह कुछ एंगल यह बन रहा है एंगल है हमारा आप अगें बाइ जिए थार्ड लाव रिफ्रेक्षन रिफ्रेक्षन का थार्ड लाव क्या है एंड इंटू साइन आई इज उक्वास तो कॉंस्टेंट किस ने दिया है इस ने दिया 1621 में वो जब एक्सपेरिमेंट करते हैं उन्होंने एंची जो को प्रूब किया ठीक है यहाँ आप देखिए इस मीडियम के अपना हम अलग रिफ्रेक्टेड एंगल रिफ्रेक्टिव इंडेक्स और एंगल का मल्टिप्लिकेशन करेंगे अब देखिए तो फर्स मीडियम यहां से अगर आप लिखो तो साइन आई डिवाइड बाई साइन आर तो यहां पे आपका आ जाएगा एन आर नहीं में रिफ्रेक्टिव इंडेक्टिव इंडेक्स और टेंसर मीडियम हम लोग को पता है कि रिफ्रेक्टिव इंडेक्टिव इंडेक्स और टेंसर मीडियम यहां आप कवरों करोगे N refractive index of rare medium to refractive index of lesser medium should be less than 1 यहीजी हम यहाँ पूट कर देंगे जब आप यहाँ सेम एक्स्रेशन यहाँ पूट करोगे तो आज आएगा sin i divided by sin r it must be less than 1 याँ अगर आप देखो हम दिसे ते हैं sin i less than sin r और अगर मैं एंगल sin अगर मैं sin हटाता हूँ एंगल i must be less than एंगल r किस केस में? जब light रे हमारा denser medium से radar medium में जाएगा तो जो भी angle बनेगा i यह r से छोटा होगा r से छोटा कब होगा जब light ray normal से अवे जाएगा क्योंकि एंगल जो भी हम measure करते हैं वो हमेशार normal से measure करते हैं चीक है? तो यहाँ पर हमारा clear हो गया जब light ray हमारा denser medium से denser medium से rarer medium में जाएगा denser medium to rarer medium rarer medium in that case होगा क्या? जो light ray हमारा away from the normal होगा जो light ray है हमारा away from the light ray away from the normal away from the normal टोई राड बच्चे ठीक है? तो bending of light हमने देख लिया कि जब rarer to denser जाएगा light और denser to rarer जब light जाएगा उस case में क्या होगा? किधर light bend करेगा? या हमको reflection में जो third law है and into sign iris, snails law वो बताता है ठीक है बच्चे? आज की इस class में? बस इतना करते हैं बाकि next class में मिलते हैं और सबसे last में जो सबसे important है क्या है वो? जहिन everyone ठीक है? next class में मिलते हैं पूरी energy के साथ झाल झाल झाल